अस्सलामुअलैकुम। Good morning children, how are you all? बच्चों, आज हम पार्ट फोर्टीन बहादुर दोस्त शुरू करेंगे। एक्सप्लेनेशन।
बहादुर दोस्त, शिक्षाप्रद कहानी। आज ईशू का जन्मदिन है। वो बहुत खुश है। उसकी माँ उसके लिए तरह-तरह की चीजें बना रही हैं। शाम को दूर से ही पिताजी को आते देखकर ईशू दौड़कर उनके पास पहुंच गया। पिताजी ईशू को टोकरी दिखाते हुए बोले, देखो बेटा, मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। ईशू ने उछलकर टोकरी में झांका। एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा टोकरी में दुबका बैठा था। ईशू ने उसे जल्दी से गोद में उठा लिया। वो कूं कूं करने लगा। पिताजी, ये कितना प्यारा है, मैं तो इसका नाम लालू रखूंगा। फिर तभी कुछ सोचते हुए ईशू बोला, माँ, लालू सोएगा कहाँ और ये खाएगा क्या? माँ ने एक टोकरी में पुराना सा तकिया डालकर लालू के लिए बिस्तर बना दिया। पीने के लिए उसे एक बर्तन में दूध दिया। ईशू लालू को बहुत चाहता और लालू भी हमेशा ईशू के पीछे पीछे घूमता रहता। जैसे ही ईशू स्कूल से लौटता, लालू उसके पैरों में लिपट जाता। कुछ ही दिनों में लालू बड़ा हो गया। एक दिन ईशू और लालू अपने कमरे में सो रहे थे। अचानक लालू के भौंकने से ईशू जाग गया। उसने देखा कि लालू जोर-जोर से अपने मुंह से उसकी चादर खींच रहा है। क्या हुआ लालू, क्या हुआ? ईशू चिल्लाया। लालू भौं भौं करता हुआ दरवाजे की तरफ दौड़ पड़ा। ईशू ने देखा एक चोर बगल में पोटली दबाए दरवाजे से भाग रहा है। ईशू जोर जोर से चोर चोर चिल्लाता हुआ बाहर आ गया। अब ईशू और लालू चोर के पीछे भागे। चोर उन्हें देखकर घबरा गया और सामने के एक पेड़ पर चढ़ गया। लालू दोनों पैर पेड़ पर रखकर भौं भौं करने लगा। शोर सुनकर ईशू की माँ पिताजी आ गए और मोहल्ले वाले पुलिस को अपने साथ ले आए। पुलिस ने चोर को पेड़ से नीचे उतरवाया और उससे पोटली लेकर ईशू के पिता को वापस दी। पुलिस ने ईशू की पीठ थपथपाई और बोले, शाबाश बेटा, तुमने और तुम्हारे दोस्त लालू ने तो कमाल कर दिया। फिर पुलिस चोर को पकड़कर ले गई। मोहल्ले वालों ने भी ईशू और लालू को खूब शाबाशी दी। सीख, जानवरों में भी अपनेपन की भावना होती है, वो भी हमारे दोस्त होते हैं।
पार्ट फोर्टीन बहादुर दोस्त, पेज नंबर सेवेंटी फोर। बच्चों, आज हम रीडिंग करेंगे। बच्चों, यहाँ पर देखिए पहले चित्र है। ये चित्र नज़र आ रहा है आपको। इस चित्र में क्या दिख रहा है? एक लड़का है, यहाँ पर एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा है, पपी, और ये बास्केट है, ये बॉल है, यहाँ पर एक फ्लावर पॉट है, यहाँ स्टैंड है, यहाँ पर एक टब में दूध है और ये एक औरत ठहरी हुई है मम्मी लड़के की, और ये दरवाज़ा खुला है। इस चित्र में देखिए बच्चों, आपको क्या नज़र आ रहा है? चलिए शुरू करते हैं। आज ईशू का जन्मदिन है, जन्मदिन है। आज ईशू का जन्मदिन है। वे बहुत खुश है। उसकी माँ उसके लिए तरह तरह की चीज़ें बना रही है। शाम को दूर से ही पिताजी को आते देखकर ईशू दौड़कर उनके पास पहुंच गया। पिताजी ईशू को टोकरी दिखाते हुए बोले, देखो बेटा, मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। ईशू ने उछलकर टोकरी में झांका। एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा टोकरी में दुबका बैठा था। ईशू ने उसे जल्दी से गोद में उठा लिया। वे कूं कूं करने लगा। दुबका माने फोल्ड होके, एकदम फोल्ड होके बैठना। पिताजी, ये कितना प्यारा है, मैं तो इसका नाम लालू रखूँगा। फिर कुछ सोचते हुए ईशू बोला, माँ, लालू सोएगा कहाँ और ये खाएगा क्या? माँ ने एक टोकरी में पुराना सा तकिया डालकर लालू के लिए बिस्तर बना दिया। एक बर्तन में पीने के लिए उसे दूध दिया। ईशू लालू को बहुत चाहता है। लालू भी हमेशा ईशू के पीछे पीछे घूमता रहता। जैसे ही ईशू स्कूल से लौटता, लालू उसके पैरों में लिपट जाता। कुछ ही दिनों में लालू बड़ा हो गया। एक दिन ईशू और लालू अपने कमरे में सो रहे थे। अचानक लालू के भौंकने से ईशू जाग गया। उसने देखा कि लालू ज़ोर ज़ोर से अपने मुंह से उसकी चादर खींच रहा था। बच्चों, यहाँ पर स्टॉप करिए। आगे की रीडिंग हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तब तक आप अच्छे से रीडिंग करिए मात्रा के साथ। धन्यवाद। Thank you children.